नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। जनवरी 2023 चल रहा है, नए साल में प्रवेश कर चुके हैं हम और जनवरी का दूसरा सप्ताह 8 तारीख से लेकर 14 तारीख के मध्य आपके लिए क्या लेकर आ रहा है ये मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आप जो भी लोग अपनी चंद्र राशि से इस वीडियो को देखेंगे, नाम राशि से देखेंगे, उनको ज़्यादा लाभ होगा। आप वैसे भी अगर आप देखेंगे तो भी आपको लाभ होगा। और ये साल आपके लिए और उन्नतिदायक रहे, इसके लिए हम आपको कुछ उपाय भी बताएंगे जो वीडियो के अंत में होंगे, जिनको देखना भी आवश्यक होगा। आज आपका जन्मदिन है या इस सप्ताह में आपका जन्मदिन है तो आपको ढेरों ढेरों शुभकामनाएं और आप खुश रहें, प्रसन्न रहें। और अब जानिए Saptahik Rashifal अपनी राशि का। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, Facebook और Instagram पर भी हमसे संपर्क जोड़ लें। आपकी राशि के बारे में अब शुभारंभ करते हैं। बात करेंगे Singh-सिंह राशि की। सप्ताह के शुरू पे आप अधिक मानसिक तनाव, अनावश्यक व्यय, निराशा और हताशा की स्थिति को महसूस करेंगे। कार्यों में असफलता, कार्यों में देरी, बाधाएं का सामना करना पड़ सकता है Singh-सिंह राशि वालों को। आपका स्वास्थ्य और जो खुशी है वो प्रभावित होगी असफलता प्राप्त होने की वजह से। आपका मूड बार-बार बदलेगा, आपकी समस्याएं आपको परेशान करेंगी। विपरीत परिस्थितियों में स्वयं को प्रभावित होने से बचाने के लिए आपको उपाय करने पड़ेंगे, ईश्वर का ध्यान रखना पड़ेगा और धैर्य रखना पड़ेगा। सप्ताह का मध्य प्रतिष्ठा, स्वास्थ्य की प्राप्ति, रोग प्रतिरोधक क्षमता और व्यक्तित्व के विकास की वृद्धि के लिए पूरी तरीके से अनुकूल है। आप एक प्रभावशाली व्यक्ति के रूप में उभरेंगे। शुरुआत खतरनाक, लेकिन शुरुआत के बाद समय सही हो रहा है। आप एक प्रभावशाली व्यक्ति के रूप में उभरेंगे और आपको प्रशंसा, मान सम्मान दोनों की प्राप्ति होगी। आप पर कोई संदेह नहीं करेगा। आपकी कार्य क्षमता बहुत अच्छी रहेगी। आप किसी संगठन को चला सकते हैं, टीम को लीड कर सकते हैं, नौकरी अच्छी चलेगी। सप्ताह का अंतिम भाग यह संकेत दे रहा है कि आप परिवार कल्याण के कार्यों को बेहद जिम्मेदारी से पूरा करेंगे और परिवार की प्रगति के लिए खुलकर खर्चा करेंगे। 8 जनवरी से 14 जनवरी के मध्य की बात हम कर रहे हैं तो 8, 9, 10 तारीख को आधा दिन अच्छा नहीं रहेगा। आपको दूसरों से अपमान मिल सकता है। आप लोगों से घिरे रहेंगे और स्वयं को अकेला पाएंगे।
कार्यस्थल पर अनगणित परेशानियां छोटी बड़ी आ सकती है, घर में तनाव हो सकता है। 10 की दोपहर के बाद समय अच्छा आ जाएगा, जो कि 12 तक अच्छा रहेगा। इस दौरान आप सभी काम पूरे कर पाएंगे। घर के, बाहर के, दोस्ती के, यारी के सब काम पूरे होंगे। आप घर को सजने संवारने पर भी पैसा लगाएंगे। महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले एक बार विचार कर लीजिएगा। माता-पिता के प्रति पूरे निष्ठावान रहिएगा। 13 तारीख को मानसिक चिंताएं बढ़ सकती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप काम खुशी-खुशी करेंगे। जीवन की छोटी-मोटी खुशियां पाने में आप कामयाब रहेंगे। सही खान-पान, व्यायाम और वक्त पर दवा वगैरह लेने से आप चुस्त दुरुस्त रहेंगे। मीडिया से जुड़े लोगों को भरपूर सफलता मिलेगी। 14 तारीख को लाभ और उन्नति के योग हैं। आपकी छवि में सुधार होगा, पैसा आपके पास आएगा। सप्ताह की शुरुआत थोड़ी सी ढीली, लेकिन उसके बाद सब कुछ बढ़िया। 8 जनवरी की बात करें, आपका खर्चा बढ़ेगा, व्यर्थ के धन खर्च से बचिएगा, आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ सकता है। आपके छोटे भाई बहन आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। जीवन साथी से आपके संबंधों में कड़वाहट आ सकती है। स्वयं पर नियंत्रण रखें, व्यर्थ के वाद विवाद से बचें। आपके घर का वातावरण थोड़ा प्रभावित रहेगा, काम बिगड़ सकते हैं। 9 जनवरी की बात करें तो दिन अपव्यय और उदासी को दिखा रहा है। प्रत्येक क्षेत्र में निराशाजनक परिणाम प्राप्त होंगे, समस्याएं बढ़ेंगी। प्रेम संबंध, वैवाहिक जीवन, रोजगार, व्यापार में समस्याएं बढ़ेंगी। प्रेमी प्रेमिका के बीच में तकरार, पति पत्नी के बीच में भी तकरार हो सकती है। कुल मिलाकर सभी क्षेत्रों में ऊंच नीच लगी रहेगी, इसलिए संभल कर रहें। 10 जनवरी 2023 की बात करें तो आज पूर्णता का दिन है। विद्यार्थी एकाग्रचित होकर अध्ययन कार्य में लगे रहेंगे। व्यापारियों का आत्मविश्वास बढ़ेगा, खूब धन कमाएंगे। यदि आप नौकरी करते हैं तो आपके अधिकारी आपसे संतुष्ट रहेंगे। यदि आप अविवाहित हैं तो आपको रिश्तेदारों की तरफ से, पास पड़ोस वालों की तरफ से विवाह के प्रस्ताव प्राप्त हो सकते हैं। जीवन साथी के साथ आपके संबंध मधुर बने रहेंगे और आप लोग एक दूसरे का पूरा सहयोग करेंगे। 11 जनवरी 2023 की बात करें तो सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है। निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। व्यापारियों को निश्चित रूप से अनेक लाभ होंगे। यह समय सट्टेबाजी में निवेश करने के लिए अच्छा रहेगा। धीमे धीमे आप तरक्की करेंगे। कुल मिलाकर दिन प्रसन्नतादायक बना रहेगा। सभी क्षेत्रों में महत्वपूर्ण निर्णय लेंगे, सोच समझकर निर्णय लेंगे, तरक्की करेंगे। 12 जनवरी 2023 की बात करें तो आज आप परिवार के साथ उत्सव जैसा माहौल बिताएंगे, सामाजिक गतिविधियों में शामिल होंगे, आर्थिक तौर पर संतुष्ट होंगे। परिवार के लोग आपसे प्रसन्न रहेंगे। आप अपनी वाणी से सभी का दिल जीत लेंगे। आप खरीद फरोख्त के कार्यक्रम को रद्द करके आप परिवार के साथ वक्त बिताएंगे। आपकी दाहिनी आंख में कोई समस्या आ सकती है। आमदनी के विभिन्न नए रास्ते खुलेंगे। पारिवारिक कार्यों में जीवन साथी का साथ मिलेगा।
तेरह जनवरी 2023 की बात करें तो आप जोश और हिम्मत से कुछ ऐसे काम करेंगे जो मुश्किल होंगे, आपकी कुछ यात्राएँ होंगी, आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी, स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिएगा, आप एक वाहन खरीदने की योजना बना रहे हैं तो उसे स्थगित कर दें, आपके संबंध आपके जीवन साथी से तनावग्रस्त हो सकते हैं। चौदह जनवरी की बात करें तो कड़ा संघर्ष का दिन होगा, जिसके कारण आप तनाव और थकानग्रस्त हो सकते हैं। आपके छोटे भाई बहनों को एक दूसरे का सहयोग मिलेगा। आप अपनी हिम्मत से जो भी निर्णय लेंगे उसको पूरा करने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी। धैर्य धारण करें, अपने सभी कामों को चालू रखें, पैसा कड़ी मेहनत से प्राप्त होगा। जीवन साथी से आपके संबंध अच्छे बने रहेंगे, आपके बच्चे कुछ अच्छा करेंगे। कुल मिलाकर यह सप्ताह आपके लिए बेहतरीन है। शुरुआत थोड़ी सी ढीली है, उसके बाद सब कुछ ठीक होता चला जाएगा। आपको 60 परसेंट शुभ परिणाम मिल रहे हैं और आपके लिए लकी नंबर तीन रहेगा। अब जानते हैं वो उपाय जिनसे हम अपने भाग्य को और अच्छा कर सकते हैं। आपने पूरा वीडियो देखा अपनी राशि का। अब बात करते हैं कि कैसे और समय को बेहतर बनाया जाए। तो उपाय क्या करना है? हनुमान जी की उपासना करनी है, शिव जी की उपासना करनी है, जो आप लंबे समय से करते आ रहे हैं। इसके साथ साथ आप लोग मंदिर जाना शुरू कर दें, भगवान विष्णु की उपासना करें, भगवान श्री राम की उपासना करें, मंदिर में जो भी भगवान आपके विराजित है उनकी उपासना करें, कुल पुरोहित की सेवा करें, मंदिर में श्रम दान करें। श्रम दान समझते हैं? श्रम यानी शारीरिक श्रम, यानी कोई सेवा करें इस साल बढ़िया रहेगा। और अपनी कमाई का एक छोटा सा हिस्सा उन जरूरतमंद लोगों को दें जो वाकई में जिनको धन की आवश्यकता है या अन्न की आवश्यकता है। तो आपके लिए आने वाला वक्त और भी बेहतर हो जाएगा। और कुत्तों को कुछ ना कुछ खिलाते पिलाते रहें, उनकी सेवा करें, चाहे वो स्ट्रीट डॉग हों, चाहे वो अपने घर के पले हुए डॉग हों, उनकी सेवा अच्छी तरीके से करें, उनको खिलाते पिलाते रहें और आनंद में समय बिताते रहें। तो यही छोटे-छोटे से उपाय अगर आप करते रहे तो ये साल इतना बेहतरीन बीत जाएगा कि आप इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। तो धर्म से जुड़िए, कर्म से जुड़िए और अपनी कमाई का एक हिस्सा धार्मिक कार्यों में लगाइए। और सेहत को अच्छा रखना है, दिमाग को अच्छा रखना है तो योग, प्राणायाम, मेडिटेशन, सूर्य नमस्कार को अपने जीवन का एक हिस्सा बना लीजिए। सारी जिंदगी स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, पैसा भी आता रहेगा और सोच विचार भी अच्छे रहेंगे। तो इतना करके देखिए, इतनी सलाह मानिए मेरी, आपका आने वाला 2023 का बचा हुआ वक्त बहुत ही बेहतरीन होगा और वर्तमान से, आज से ही आप धनवान बनने शुरू हो जाएंगे। तो यही थी आपके लिए स्पेशल टिप्स। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन के बटन को नहीं दबाया है तो दबा दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आपका समय बहुत ही शुभ हो, ऐसी हम ईश्वर से मंगल कामना करते हैं। नमस्कार।